लेकिन नवल किशोर भाई, सुप्रीम कोर्ट तो गए आप 14 पार्टियों के साथ मिलकर, आपने गुहार लगाई कि जो गलत हो रहा है उसे रोका जाए, आपकी याचिका लेकिन खारिज कर दी गई।
देखिए, सुप्रीम कोर्ट जो टिप्पणी करते हैं, जो बात करते हैं, उसमें हमें कुछ उसमें कोई खास ऐड नहीं करना है। लेकिन जो पिछले 10 साल का, 9.5 साल का जो एक्सपीरियंस है, उसमें पूरा देश ने क्या देखा है कि BJP सोचती है और उसी हिसाब से कार्रवाई होता है। और ये जो कार्रवाई देखकर ऐसा लगता है, ये कार्रवाई देखकर ऐसा लगता है कि अब ED, इनकम टैक्स और सीबीआई, ये तीनों का नाम अलग अलग करने की जरूरत ही नहीं है। यह केवल यही कह देना चाहिए कि आज छापा BJP ने इस राज्य में मारा, BJP ने इस नेता के खिलाफ में छापा मारा, यही आज का सच है। दूसरी बात यह है जो महत्वपूर्ण है, ये तीनों संस्थाएं जो देश में जो इनकी साख थी, जो इनके चाल चरित्र और चेहरे जो BJP ने धूमिल किया है, वो आने वाले दिन में इन अधिकारियों के लिए समस्या का कारण बनेगा। मैं बहुत बहुत दावे के साथ कहता हूं कि जितना इनका हानि किया गया है इस सरकार के द्वारा, उनके अपने मंशा को पूरा करने के लिए, ये आने वाले समय में उनके लिए भी परेशानी का कारण बनेगा कि वो किस आधार पे, किन आधार पे और क्या काम कर रहे थे।
अच्छा, लेकिन डॉक्टर नवल किशोर एक और बात बताइए। हाँ नवल किशोर एक और बात बताइए भाई, लालू प्रसाद यादव के खिलाफ तो मुकदमे यूपीए में भी चल रहे थे, जांच तब भी चल रही थी।
नहीं, मैंने कहा आपका ये तो सब पूरा देश जानता है, लेकिन उसके साथ साथ आपको ये भी जानना चाहिए कि 2013 में जो एक कोर्ट के एक में सजा हुई और 4 केस बंद किए गए, वो 14 के बाद क्यों खुले, उसके आधार क्या थे? क्या सीबीआई बदल गया, इनकम टैक्स बदल गया, ED बदल गया? नंबर 1। नंबर 2, जो 4 केस जो बंद हुए थे उसको खोले तो पिछले 9, 9.5 साल में उसका क्या हालत है? आपने एक केस को खोल के एक नेता को जिससे आप परेशान हैं, पॉलिटिकली उसको डिफीट नहीं कर सकते हैं, उनको आप उलझाए हुए हैं। कोर्ट के जो टिप्पणी है आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा, इस केस में भी जो पॉलिटिकल वेंडेटा है, जो राजनीतिक भावना के तौर पे जो काम किए जा रहे हैं, वो एकदम उसी का प्रकटीकरण है। जो केस में दम नहीं है, जो बंद किया गया 2008 में, उसको भी आपने खोला। जो चार्जशीट आप नहीं तैयार कर पाए एक नेता के खिलाफ में, उसके खिलाफ में सब्सिडरी चार्जशीट दाखिल करते हैं। आप चुनाव तो छोड़ दीजिए, जिस दिन बिहार में सरकार परिवर्तन हुआ, सरकार शपथ ले रही थी, उस दिन भी आप ED देते हैं। जिस नेता को आप नहीं फंसा सकते हैं उसके रिश्तेदारों को फंसाते हैं। ये आप देखा कि आपने पिछले 9, 9.5 साल में जो भाजपा ने काम किया है, इसी आधार पे मैं कह रहा हूं और पूरा देश यह मानने लगा है कि आजकल छापे ये एजेंसियां नहीं, BJP मारती है।
नहीं, लेकिन ठीक है डॉक्टर लेकिन लैंड फॉर जॉब स्कैम हुआ ना डॉक्टर नवल किशोर, चारा घोटाला हुआ, लैंड फॉर जॉब स्कैम हुआ ना, उसी के आधार पर तो जांच एजेंसियां कार्रवाई कर रही है भाई, अदालत।
जो BJP को पसंद नहीं आता है, नहीं, लेकिन उसमें नहीं आप
हाँ बताइए बताइए।
नहीं, ये सारी बातें तो देखिए, इस सारे बातों का जवाब कोर्ट के पास भी है और पब्लिक डोमेन में भी है।
ठीक है, हाँ, तो फिर वही बात हो जाती है कि भाई जब कोर्ट को जवाब देना है तो धैर्य रखिए।
आप ये बताइए कि इसी केस में 2008 में सीबीआई इनकम टैक्स ने नहीं एक लाख नहीं तो सुन, नहीं आप, अरे आप सुन तो लीजिए पहले।
ऐसे में मोहम्मद तौसीफुर रहमान,
जो लास्ट सीबीआई ने बंद किया था 2008 में, वो खुला क्यों और कैसे, ये भी तो बताने लायक बात है।
कहिए कहिए।
ये भी तो बताना चाहिए कि जो जिसमें आप चार्जशीट दायर नहीं कर पाते हैं उसमें क्या मजबूरी है कि आप सब्सिडरी जारी कर रहे हैं। क्या सरकारें चाहती हैं कि जो उनके विपक्ष में है अच्छा काम कर रहे हैं, बिहार में जो काम हो रहा है उसका देश प्रशंसा कर रहा है, यहां तक यूपी के लोग कर रहे हैं, भाजपा के प्रवक्ता कर रहे हैं, क्यों उस राज्य को, उस नेता को परेशान कर रहे हैं?
ठीक है ठीक है।
इसका कारण तो बताना चाहिए ना।
जफर इस्लाम, क्या फिर जो इस तरह के बयान आए, मीनाक्षी लेखी ने संसद में कह दिया, तौसीफुर रहमान मैं आ रही हूं आपके पास, मीनाक्षी लेखी तो संसद में कह गई कि चुप हो जाओ नहीं तो ED आ जाएगी, तो क्या ये नरेशन बड़ा स्ट्रांग बन गया कि आप जहां जहां विपक्ष को नेस्तनाबूद करना चाहते हैं, जहां जहां पॉलिटिकली डिफीट नहीं कर सकते, वहां वहां आप ED, सीबीआई और इनकम टैक्स का इस्तेमाल करते हैं, और वहां पर आपके अपने लोग बड़े सलीके से, बड़ी चतुराई से किनारे हो जाते हैं।
मैं आपसे दो सवाल पूछना चाहता हूं। विपक्ष में सिर्फ यही इतने जो 2, 4, 10, 15, 20 जो भी लोग हैं जो जिनको ED ने इन्वेस्टिगेट किया है, जिनके घर पे छापा मारा है, इतने ही विपक्ष है बस। यह विपक्ष बहुत बड़ा है, आपको ये मालूम है विपक्ष बहुत बड़ा है। अरे भाई, उन लोगों पे ही छापा मारा जा रहा है जिसने करप्शन किया है। यही मैं बताना चाह रहा हूं। ये सारे नहीं, सारे विपक्ष में तो सब लोग बैठे हुए। नवल भाई को क्या कोई तकलीफ है? प्रोफेसर है, शरीफ आदमी है, कोई तकलीफ नहीं है। बट करप्शन करेंगे तो तकलीफ होगा, इनको भी होगा। अभी अभय दुबे जी को कोई है कांग्रेस पार्टी के? अब देखिए, एक पार्टी जिसके मुखिया कन्विक्टेड हैं लालू यादव जी, उनके पार्टी के शरीफ प्रोफेसर को कोई तकलीफ नहीं है, करप्शन नहीं किया है। वैसे ही अभय दुबे दोस्त है मेरे, मित्र है, उनको कोई तकलीफ नहीं है, लेकिन उनके मुखिया बेल पे हैं। तो ये समझना पड़ेगा कि सिर्फ ये करप्शन से रिलेटेड मामला है, उस पर जीरो टॉलरेंस ऑन करप्शन। बाकी नहीं।
और वो जो एडीआर की रिपोर्ट है जफर इस्लाम, जिसमें आपके 385 में से 139 सांसद दागी हैं, जिन पर गंभीर आपराधिक मुकदमे हैं, फिर वो 40%।
और जहां तक मीनाक्षी लेखी जी का बार बार आप जिक्र करें, मैंने आपको कहा था, मैंने अरे वो देखिए ना, वो आप ऐसा है, वो नहीं, वो ऐसा है ना कि ये मामला देखिए, इस मामले को मैं ऐसा कहता हूं मैं कि सभी पॉलिटिकल पार्टी में देख लीजिए, ये बहुत सारे ऐसे पॉलिटिकल कारणों से होता है और इस पे कोर्ट को कुछ ऐसा डिसीजन लेना चाहिए।
नहीं, बाकी पॉलिटिकल पार्टियों पर तो एक्शन हो रहा है। देखिए मैं आपको गिनती से गिनवा देती हूँ, एक सेकंड, एक सेकंड।
मैं इस पे नहीं, मैं तो कहता हूँ आप नहीं, मैं एक मिनट बोल रहा हूँ, मैं एक सेकंड बता रहा हूँ, मैं तो आपसे इससे बड़ी बात कह रहा हूँ।
जफर इस्लाम साहब, हेमंत सोरेन, सुन लीजिए बस थोड़ा सा छोटा सा इंटरवेंशन है। हेमंत सोरेन झारखंड से हैं, अभिषेक बनर्जी बंगाल से हैं, इधर बिहार में भी चल ही रहा है, राजस्थान तक पहुंच गए, छत्तीसगढ़ में पहुंचे हुए हैं, हिमाचल प्रदेश के चुनाव से पहले वहां भी ED और सीबीआई की रेड हुई, पूरी लिस्ट मेरे पास है। पंजाब भी पहुंचे आप लोग। तो फिर ये सवाल क्यों नहीं बने भाई कि 385 में से आपके 139 सांसद दागी हैं, गंभीर आपराधिक मुकदमे हैं। एक भी रेड मुझे बता तो दीजिए जो BJP के नेताओं पर चल रही हो, दिखता हो कि हाँ ED पहुंची, सीबीआई पहुंची, वो BJP का नेता है।
देखिए, मैं तो उल्टा कहता हूँ कि कांग्रेस पार्टी, हमारे यहाँ कोई ऐसा है जो करप्शन किया हुआ, कांग्रेस पार्टी अदालत चली जाए उसका दस्तावेज लेके, भाई होना चाहिए ना हिम्मत आपको। ये पॉलिटिकल कारणों से अगर किसी पे कोई चार्जेस लगा हुआ है तो वो पॉलिटिकल कारण से है और इस पे कोर्ट को कोई निर्णय लेना चाहिए। मैं खुद कह रहा हूँ कोर्ट ने कोई निर्णय लेना चाहिए ताकि इसका समाधान निकले, इसलिए कि पॉलिटिकल कारणों से होता है। लेकिन अगर आपके पास हो, नवल भाई के पास हो, अभय दुबे भाई के पास हो, किसी के पास भी अगर कोई दस्तावेज किसी के खिलाफ है तो कोर्ट में, कोर्ट तो हमारा।
तो अभय दुबे ये तो